Congress party continues to live in the sense of entitlement and arrogance. वो दरअसल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एक मानसिकता का परिचायक देते हुए कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। पहले तो ऐसा लगता है कि झांकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत दिखे तिन तैसी। Congress party को यह मुगालता है, Congress party को यह लगता है कि Congress party संविधान, कानून और तमाम नियमों के ऊपर है। Today the Congress party continues to live in the sense of entitlement and arrogance, despite being booted out of power, thinking that it is above constitution, law and all the rules and norms of this country. और इसीलिए आज जो Congress ने अपने अधिकृत मंच से एक प्रेस वार्ता की, जिसमें KC Venugopal, जिसमें अजय माकन और उनके अन्य नेता वहां पर मौजूद थे, वो दरअसल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एक मानसिकता का परिचायक देते हुए कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, या यूं कहें कि पहले करो चोरी और फिर सीना जोरी। The Congress party, which believes it is having a sense of entitlement to consider itself above the constitution and law, today projected the old adage that we are very used to, chor machaye shor, ulta chor kotwal ko daate. And the reason why I presume the Congress does it is because it feels that the royal family of the Congress party, the first family of the Congress party, should be subjected to no rules and laws in this country. We have seen in the past that when the Yuvraj, the Shahzada of Congress party was convicted by a court, their leader Pramod Tiwari said very arrogantly, with almost a sense of entitlement, that how can the courts convict Rahul Gandhi? Congress party को लगता है कि उसका जो प्रथम परिवार है, जो शाही घराना है, वो तो संविधान और कानून के इस प्रकार के ऊपर है कि उनके ऊपर कोई कानून या संविधान लागू ही नहीं हो सकता। इसका एक परिचय तब मिला था जब प्रमोद तिवारी ने राहुल गांधी जब ओबीसी को गाली देने के लिए, अपमान करने के लिए कन्विक्ट हुए थे, तो उन्होंने एक चैनल से कहा था कि गांधी परिवार के लिए तो अलग कानून होना चाहिए, ये आम आदमियों के लिए जो कानून होता है उसमें कैसे आपने कन्विक्ट कर दिया, सजा देंगे राहुल गांधी और गांधी परिवार को। तो इसी मानसिकता से जो ग्रसित है, आज इनको लगता है कि इन पर कोई कानून लागू नहीं होना चाहिए, और इसीलिए Congress की मानसिकता देखिए, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं कि हमसे 200 करोड़ की वसूली की जा रही है। कानूनी प्रक्रिया को वसूली कह रहे हैं 200 करोड़ की। कहते हैं अधिकृत मंच से कि यह financial terrorism किया जा रहा है हमारे खिलाफ, चुनाव नजदीक आ रहे हैं इसलिए हमें आर्थिक रूप से पंगु बनाने की चेष्टा की जा रही है। और कहते हैं कि वायलेशन तो कुछ लाखों रुपए का है, छोटा मोटा वायलेशन है। भाई इतना छोटा वायलेशन है तो इसमें क्या है सजा, तुम भी चुप मैं भी चुप हो जाते हैं। यह आज Congress party ने अपने इस स्पेशल प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कहा। पहले तो ऐसा लगता है कि झांकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत दिखे तिन तैसी, मतलब कि जिसका चरित्र, जिसकी विचारधारा और जिसके कुकर्म केवल लूट और वसूली के ही रहे हैं, और लूट और वसूली तो नेहरू जी के जमाने में ही शुरू हो गई थी, जीप स्कैम से लेकर फिर सोनिया जी और राहुल जी का जमाना आया तो उसमें महादेव के नाम पर भी लूटने का, जिनका वसूली का लूट का चरित्र रहा है, उसको आज एक कानूनी संवैधानिक प्रक्रिया, जो टैक्स की प्रक्रिया जो आम लोगों पर, आप पर और मुझ पर लागू होती है, वो भी उसको वसूली लग रही है। ये पार्टी सुशासन की बात करती है, ये कहती है कि छोटा मोटा वायलेशन था, इसमें क्या जरूरत थी कि हमसे रिकवरी कर रहे हो, और इसे financial terrorism बता रही है। तो इसीलिए सबसे पहले जरूरी है कि तथ्य क्या है इसके, मैं आपके सामने बहुत ही संक्षिप्त में आपके सामने सारे तथ्य रख दूं, सारे जो पॉइंट्स हैं वो मैं आपके सामने रख दूं। Congress party के ऊपर 135 करोड़ का इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा एक डिमांड किया गया। उनके ऊपर 103 करोड़ का एक असेसमेंट आया था 2018-19 में, और उसको 2018-19 से वो पे नहीं हुआ है, तो उस पर एक टैक्स कंपोनेंट जुड़कर 32 करोड़ का टैक्स कंपोनेंट जुड़कर वो 135 करोड़ का कुल मिलाकर उनके ऊपर आउटस्टैंडिंग डिमांड था इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा। ये असेसमेंट, जिसे कहते हैं चुनाव पास आ गए तो इसलिए हमें आर्थिक रूप से पंगु बनाया जा रहा है, ये असेसमेंट 6 जुलाई 2021 को हुआ। डेट नोट कीजिए, the assessment under which it was said that the Congress has to pay 135 crore rupees, this was done in 2021, 6th of July. आज Congress party कहती है कि पॉलिटिकल पार्टीज को टैक्स नहीं भरना होता। यह बात सही है। आमतौर पर सेक्शन 13 ए के तहत इनकम टैक्स एक्ट के पॉलिटिकल पार्टीज को वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन पर टैक्स नहीं भरना होता है, वो एग्जेम्प्टेड होते हैं। यह बात यहां तक सच है, पर उस 13 ए के सेक्शन में प्रोवाइजो भी है।
और इस प्रोवाइजो में अगर आप तेरह डी देख लें या अन्य प्रोवाइजोस देख ले या अन्य प्रोविजंस देख ले, if you consider the provisos given to section 13A in which an income tax is exempted, liability is exempted for political parties, the conditions have been laid down. इसमें कुछ कंडीशंस है जिसको फॉलो करनी, मतलब रिटर्न्स टाइम पे फाइल करना है, जो वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन है वो 2000 रुपए से ऊपर नहीं हो सकते। मतलब सारे कंट्रीब्यूशंस पर या सारी इनकम पर एक ब्लैंकेट कवरेज नहीं है एग्जेम्पशन का। कमर्शियल आप अगर रेंट कमा रहे हैं, कमर्शियल इनकम कमा रहे हैं, तो वो एग्जेम्प्टेड नहीं है। वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन 2000 तक की मात्रा तक एग्जेम्प्टेड है। ये तो कानून का मामला हो गया। तो Congress party पहले अगर कानून को कोट करती है तो कानून को ठीक से कोट करे।